Hello everyone, welcome to today's video. आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे बिटकॉइन का लेटेस्ट चार्ट, क्या अपडेट्स हैं। कल हमने देखा कि बिटकॉइन ने एक सडन पंप लिया है एंड उसके अराउंड आपको कैसे ट्रेड करना है, क्या यहाँ पे हमें लॉन्ग्स करना स्टार्ट करना चाहिए या फिर अब डिमांड घटेगी और हम शॉर्ट्स पे आ जाएंगे। चलो देखते हैं इस वीडियो में। साथ ही साथ हम डिस्कस करने वाले हैं थोड़ा सा क्रिप्टो टैक्स के बारे में भी, तो उसके लिए भी आप वीडियो को देख सकते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम charts की साइड चलते हैं। सबसे पहले चलते हैं हम बिटकॉइन के चार्ट की साइड एंड फोर आवर्स में हमें क्या ऑब्जर्वेशन देखने को मिल रही है वो हम देखते हैं। तो यहाँ पे बिटकॉइन ने रात में इस नई ट्रेंड लाइन को पकड़ा एंड इसके अकॉर्डिंग मूव किया है। आप देख सकते हो जब ये फाइनल डिप आया था, जो इसका लोएस्ट पॉइंट था दिन में, उसके बाद से इसने इस ट्रेंड लाइन को पकड़ के मूव किया है। फिर यहाँ से हमने एक स्लाइट ब्रेकआउट देखने को मिला है एंड इस ब्रेकआउट के बाद हम ऊपर की साइड मूव करे हैं। ये ट्रेंड लाइन नई बनी है, कल ही बनी है, तो हमारी अपडेट के बाद बनी है, इसलिए हमने अपडेट पे इसको मेंशन नहीं कर सकते थे। इसके बाद ये ब्रेकआउट हुआ एंड ये वाला जो हमारा रेजिस्टेंस है इसको अच्छे से ब्रेक किया है। फिर इस पर एक रीटेस्ट यहाँ पे किया गया है एंड फिर अपसाइड मूवमेंट यहाँ पे हमें देखने को मिल रही है। तो शॉर्टर टाइम फ्रेम्स में बिटकॉइन यहाँ पे बुलिश है फिलहाल। बुलिशनेस कंटिन्यू करने के लिए जो यहाँ पे ब्रेक करना है अब वो है हमारा forty three thousand three hundred seventy two dollars का रीजन, ठीक है। तो इसको हमें ध्यान में रखते हुए चलना है। इसके बाद हम एम ए सी डी की साइड देखते हैं। एम ए सी डी ने हमें कल दिन में क्या दिखाया है। तो हमारी कल की अपडेट अगर आपने देखी होगी तो आपको हमने बताया था कि एम ए सी डी अभी थोड़ी देर के लिए पैरेलल चलेगा, उसके बाद हम एम ए सी डी से एंड ऑफ द डे में एक कट देखेंगे एंड वहाँ से हम एक बुलिश मूवमेंट स्टार्ट कर पाएंगे, ठीक है। तो बिटकॉइन का हमारा ये प्रेडिक्शन था। अब अगर हम फोर आवर्स का चार्ट देखें तो कुछ इस तरीके से ही हुआ है। हमने कंटिन्यू करा था इसको पैरेलली एंड उसके बाद एंड ऑफ द डे में इसने एक कट किया है। बट यहाँ पे आपको एक स्लाइट जर्क दिखेगा। ये जर्क इसलिए है क्योंकि एक सडन मूव था, ठीक है। ये थोड़ा सा अनप्रेसिडेंटेड मूव था, स्लोली स्लोली नहीं गया, एक सडन यहाँ पे वॉल्यूम कैंडल आई थी, ठीक है। तो ये हमें यहाँ पे ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे ये एक और चीज़ हमें दिखाता है कि साइफर इंडिकेटर्स के जो ब्लू बुलिश सपोर्ट्स हैं वो किस तरीके से काम करते हैं एंड इन सपोर्ट्स ने खुद को बेयरिश नहीं होने दिया, ग्रे नहीं होने दिया है, तो ये भी एक अच्छी चीज़ है। शॉर्टर टाइम फ्रेम्स में आपको लॉन्ग लेना चाहिए, शॉर्ट करना चाहिए, वो भी हम डिस्कस कर लेते हैं। तो आप किसी भी कॉइन में अगर आप ट्रेड कर रहे हो तो मैं आपको बिटकॉइन के एग्जांपल से बता देता हूँ। तो फिफ्टीन टू थर्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम्स में आपको देखना है इस टाइम पे, क्योंकि जो बिटकॉइन है वो लार्जर टाइम फ्रेम्स में अभी एस एन पी फाइव हंड्रेड से भिड़ रहा है। वो मैं आपको बताता हूँ अभी कि क्यों हम इसको शॉर्टर टाइम फ्रेम्स में ही बुलिश लेके चल रहे हैं अभी। तो यहाँ पे आप देखोगे फिफ्टीन और थर्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम्स में, तो यहाँ पे हमारे पास एक अच्छा बुलिश सपोर्ट है। इसके एम ए सी डीज़ वगैरह को भी हम ऑब्जर्व करेंगे तो ये भी अभी थोड़ा नीचे है, थोड़ी थोड़ी देर में कर्व करेगा। अभी आप पोजीशन यहाँ पे बिल्ड कर सकते हो, ठीक है। तो शॉर्टर टाइम फ्रेम्स में आपके पास लॉन्ग की अपॉर्चुनिटीज़ हैं। साथ ही साथ हम एम ए के पास हैं एंड सपोर्ट के पास हैं, प्लस हमारे पास साइफर के भी सपोर्ट्स यहाँ पे अवेलेबल हैं। तो ये तीनों चीज़ें हमें थर्टीन टू फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम्स में बिटकॉइन में तो अच्छा पॉजिटिव मूवमेंट दिखा रही है एंड बाकी कॉइन्स में भी हमें ऐसे ही देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, आपको शॉर्टर टाइम फ्रेम्स में बिल्ड करना है। अब लार्जर टाइम फ्रेम्स में क्या दिक्कत है, अगर मैं आपको दिखाऊं इथीरियम के एग्जांपल से, तो कुछ कॉइन, बहुत सारे कॉइन्स अपने रेजिस्टेंस के पास हैं। तो इथीरियम में अगर आप ये बिल्ड करते हो पोजीशन, तो आपकी लॉन्ग पोजीशन थर्टी एटी थ्री थाउजेंड डॉलर्स से लेके थ्री थाउजेंड एट्टी डॉलर्स तक तो चल सकती है, बट उसके बाद एक ह्यूज रेजिस्टेंस है यहाँ पे, तो यहाँ पे रिजेक्शन के चांसेस ज़्यादा हैं। इसलिए आपको शॉर्टर टाइम फ्रेम्स में रखना है। लार्जर टाइम फ्रेम्स में आपको थोड़ा सा एक बेयरिश माइंडसेट लेके चलना है, मतलब कि फोर आवर्स से ऊपर के अगर टाइम फ्रेम्स में आप चेक कर रहे हो। अब मैं बताता हूँ ऐसा क्यों है, क्योंकि एस एन पी फाइव हंड्रेड का मूवमेंट हमने जैसे देखा तो यहाँ पे एस एन पी फाइव हंड्रेड की ओपनिंग हुई एंड साथ ही साथ बिटकॉइन में भी वो डंप आया, ठीक है। जो बिटकॉइन का डंप था ये एस एन पी फाइव हंड्रेड की ओपनिंग से काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर्ड था एंड इसके साथ साथ जब एस एन पी फाइव हंड्रेड ऊपर क्लोज हुआ है तो बिटकॉइन में भी हमें एक अच्छा अपसाइड मूवमेंट देखने को मिला है। तो ये दोनों चीज़ें काफ़ी ज़्यादा आपस में इंटर रिलेट करती हैं। एंड अगर आप एस एन पी फाइव हंड्रेड को डेली के टाइम फ्रेम्स में देखोगे तो आपको यहाँ पे बेयरिश कैंडल दिख जाएगी, साथ ही साथ यहाँ पे बेयरिश साइफर बैंड्स भी हैं। प्लस हमारे पास है कि लगातार तीन चार ग्रीन कैंडल्स आई हैं, उसके बाद एक ऐसी कैंडल आई है। तो ये जनरली एक बेयरिश साइन होता है क्योंकि वॉल्यूम काफ़ी सारी बाइंग वाली यहाँ पे ख़त्म हो जाती है। तो हो सकता है कि थोड़ा सा ये नीचे जाए, फोर्टी फोर हंड्रेड के आसपास आए, उसके बाद ऊपर जाए, बट ये थोड़ा सा भी नीचे आता है तो ये एक स्टॉक मार्केट का इंडेक्स है, एक दो परसेंट का मूवमेंट भी बहुत बड़ा होता है। It's like Sensex and Nifty. तो वो चीज़ें आपको याद रखनी है, उस हिसाब से आपको अपना ट्रेड प्लान करना है, ठीक है। तो आई होप आपको थोड़ा सा आइडिया मिला होगा कि आज का ट्रेड सेटअप कैसा रहेगा एंड क्या इसमें हम देख पाएंगे। साथ ही साथ अगर आपको क्रिप्टो टैक्स के बारे में जानना है तो मैंने यहाँ पे एक वीडियो बनाई थी कल, आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपको एक पिटिशन मिलेगी, तो प्लीज़ साइन दिस पिटिशन, जिससे कि लोगों के पास हमारी आवाज़ पहुँच सके। आदित्य भाई ने ये पिटिशन स्टार्ट करी है, तो do check this out. That is it for this video guys, thank you for watching the video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें। ऐसे short and to the point updates के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारा Telegram Channel, एंड अगर आपको ट्रेडिंग सीखनी है तो हमारा कोर्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you for watching, I will see you in the next one.
बजे रिपीट पे ये बीट गोरी पैग खींचे नीट लफ्ज मेरे हथियार पहली चोट में के सील जैसे गिलटीन रगो मैं बहर निकटी जैसे मैं ही वो जिसको ढूंढने की तुझको होड़ कर ले रोल नहीं तो होगी तोड़ फोड़ बना के मोर तेरा कर।